तो आज हम आई हुए भाई रेनो mainpuri पर, और अगर आप रेनो की कोई गाड़ी परचेज करना चाहते हैं तो इसका एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर मैंने जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जो है इनसे कॉन्टैक्ट करना चाहें तो कर सकते हैं। तो सामने खड़ी हुई भाई हमारे Renault triber, और आज हम इसी का रिव्यू करने वाले हैं। ये जो है आर एक्स जी वेरिएंट है, मतलब कि टॉप मॉडल की। अगर हम बात करें तो कुछ इस तरीके की आपको देखने को मिल जाती है। लॉक अनलॉक और बूट एक्सेस आपको जो है इसमें देखने को मिल जाता है। ये चौथी की का जो फंक्शन है वो अभी मुझे नहीं मालूम है, उसका जो है मैं आपको पता करके ज़रूर बता दूंगा। लेकिन की की अगर हम बात करें तो की जो है काफ़ी अच्छी मिलती है। और फ्रंट प्रोफाइल की अगर हम बात करें तो कुछ इस तरीके की फ्रंट प्रोफाइल आपको जो है Renault triber की देखने को मिलती है। लेंथ की अगर हम बात करें तीन हज़ार नौ सौ इक्यानवे एम एम की लेंथ आपको मिल जाती है। विड्थ की बात करें तो सत्रह सौ उनतालीस एम एम विड्थ और हाइट आपको जो है सोलह सौ तैंतालीस एम एम की देखने को मिल जाती है। और फ्रंट लुक की अगर हम बात करें तो कुछ इस तरीके की फ्रंट ग्रिल आपको जो है इसमें देखने को मिलती है। बीच में आपको रेनो का लोगो और यहाँ पर आप देख सकते हैं रेड कलर की जो है आपको फिनिशिंग दी गई है। और यहाँ पर लेफ्ट साइड में आपको नीचे जो है टोइंग हुक देखने को मिल जाता है। साइड प्रोफाइल की बात करें तो आपको कुछ इस तरीके की साइड प्रोफाइल जो है Renault triber की देखने को मिल जाती है। तो कार हुड की अगर हम बात करें तो कुछ इस तरीके का कार हुड का डिज़ाइन आपको देखने को मिलता है और बीच में आपको सिंगल स्प्लैशर देखने को मिल जाता है। आपको इसमें रेन सेंसिंग वाइपर नहीं है, आपको जो है मैनुअल वाइपर ही इसमें जो है प्रोवाइड किए गए हैं। और अगर हेडलाइट्स की बात करें तो आपको तो यहाँ पर आपको प्रोजेक्टर सेटअप मिल जाता है। लेफ्ट साइड में आपको जो है लो बीम के लिए और यहाँ पर राइट साइड में आपको जो है हाई बीम के लिए, और उसी के नीचे आपको जो है इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं। और वहीं अगर हम नीचे बात करें तो यहाँ पर आपको डीआरएस देखने को मिल जाते हैं और उसके जो चारों तरफ आप देख सकते हैं रेड कलर की जो है फिनिश दी गई, जो कि देखने में काफ़ी प्रीमियम लगती है। और यहाँ से आप देख सकते हैं एयर इनटेक आपको मिल जाता है। और अप्रोच एंगल की बात करें तो कुछ इस तरीके का अप्रोच एंगल आपको देखने को मिलता है। स्किड प्लेट्स आपको सिल्वर फिनिश में देखने को मिल जाती हैं। तो कुछ इस तरीके की आप देख सकते हैं साइड प्रोफाइल आपको मिलती है। ओ आर वी एम्स आपको जो है ब्लैक फिनिश में दिए गए हैं। यहाँ पर आपको जो है बी पिलर, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर बी पिलर, और आपको किसी भी तरीके के डोर वाइजर्स यहाँ पर प्रोवाइड नहीं किए जा रहे हैं। ओ आर वी एम की बात करें तो आपको जो है ब्लैक फिनिश में मिल जाता है। इंडिकेटर आपको ओ आर वी एम पे मिलते हैं। इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ये है, इलेक्ट्रिकली फोल्डेबल आपको जो है प्रोवाइड नहीं किए गए हैं। टायर साइज़ की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको टायर प्रोफाइल मिलती है one eighty five by sixty five R fifteen, fifteen inch steel wheels आपको जो है प्रोवाइड किए गए हैं। हालांकि देखने में जो है अलॉय लगते हैं, बट ये जो है स्टील व्हील्स ही हैं इसमें। और फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक्स और रियर में आपको जो है ड्रम ब्रेक्स देखने को मिलती हैं। और यहाँ पर ब्लैक कलर की आपको साइड क्लेडिंग देखने को मिल जाती है। तो साइड लुक आप देख लीजिए, कुछ इस तरीके का साइड लुक आपको जो है गाड़ी का देखने को मिलता है। ए बी और सी पिलर और डोर वाइज आपको प्रोवाइड नहीं किए गए। रूफ रेल्स की बात करें तो आपको फंक्शनल रूफ रेल्स इसमें जो है देखने को मिल जाती हैं। और क्वार्टर ग्लास आपको काफ़ी मैसिव मिलता है। यहाँ पर आपको जो है फ्यूल राइट साइड में देखने को मिल जाती है। फोर्टी लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी है Renault triber की। और देखिए आप देख सकते हैं रियर में आपको जो है ड्रम ब्रेक्स प्रोवाइड की गई हैं और डिस्क ब्रेक्स आपको जो है केवल फ्रंट में ही देखने को मिलती हैं।
और रियर प्रोफाइल की अगर हम बात करें तो कुछ इस तरीके की रियर प्रोफाइल आपको देखने को मिलती है। High mount stop lamp, rear wiper, defogger, ये सब आपको इसमें प्रोवाइड किए गए हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं कि हाई माउंट स्टॉप लैम्प के साइड में ही आपको जो है स्प्लैशर यहाँ पर जो है प्रोवाइड किया गया है। बीच में आपको जो है रेनो का लोगो देखने को मिल जाता है। नीचे आपको ट्राइबर की वही गैप देके जो है बैजिंग देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर नीचे आपको रेनो की बैजिंग। पार्किंग सेंसर की बात करें तो आपको जो है तीन पार्किंग सेंसर यहाँ पर जो है देखने को मिलते हैं। और नीचे स्क्रीट प्लेट्स आपको जो है सिल्वर फिनिश में देखने को मिल जाती हैं। ये कुछ इस तरीके का आपको जो है डिपार्चर एंगल और नीचे ही आपको जो है स्पेयर व्हील प्रोवाइड किया गया है। यहाँ पर बैकलाइट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको जो है इसमें टर्न इंडिकेटर्स, रिवर्स लाइट और ब्रेक लाइट जो है आपको इसी में देखने को मिलती हैं। और एंटीना की अगर हम बात करें तो शार्क फिन एंटीना आपको जो इसमें प्रोवाइड नहीं किया गया, लेकिन जो नॉर्मल डंडी वाला एंटीना जो है काफ़ी काफ़ी बड़ा एंटीना जो है इसमें आपको प्रोवाइड किया गया है। डोर हैंडल की अगर हम बात करें तो आपको जो है ब्लैक फिनिश में डोर हैंडल देखने को मिल जाते हैं और रिक्वेस्ट सेंसर आपको यहाँ पर किसी भी तरीके के देखने को नहीं मिलता। डोर पैनल की अगर हम बात करें तो आपको इस तरीके के डुअल टोन में डोर पैनल देखने को मिल जाता है और वहीं पर आपको चारों पावर विंडो के कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको जो है ओ के कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ से आप जो है ओ को एडजस्ट कर सकते हैं और ये आपको चाइल्ड लॉक यहाँ पर देखने को मिल जाता है, यहाँ पर ग्रैब हैंडल और ये जो है हार्ड प्लास्टिक का यहाँ पर यूज़ किया गया है और लॉक सिस्टम आपको जो है वो ओल्ड स्कूल वाला ही देखने को मिलता है। हैंडल की बात करें तो आपको सिल्वर फिनिश में देखने को मिल जाते हैं, बॉडी कलर में नहीं देखने को मिलते। नीचे आपको स्पीकर की प्लेसिंग देखने को मिल जाती है और यहीं पर साथ में वाटर होल्डर और यहाँ पर जो है थोड़ा सा और स्पेस देखने को मिल जाता है। ट्विटर्स आपको जो है इसमें प्रोवाइड नहीं किए गए हैं। सीट्स की अगर हम बात करें तो आपको कुछ इस तरीके की डुअल टोन में जो है आपको सीट्स दी गई हैं। फ्रंट में आपको फिक्स्ड हेडरेस्ट जो है प्रोवाइड किए गए हैं। इंटीरियर आपको कुछ इस तरीके का दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप जो है इसकी हाइट एडजस्ट नहीं कर सकते हैं सीट की, केवल आप जो है इसका बैक रेस्ट जो है उसको एडजस्ट कर सकते हैं और सीट को जो है आगे पीछे आप कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको जो है नीचे की तरफ आप देख सकते हैं, यहाँ से आप जो है फ्यूल लिड को एक्सेस कर सकते हैं, जैसे कि बाकी गाड़ियों में ज़्यादातर दिया जाता है उसी तरीके से यहाँ पर दिया गया है। और हेडलाइट लेवलर आपको जो है यहाँ पर मैनुअल यहाँ पर नीचे की तरफ दिया गया है। फुटरेस्ट आपको देखने को नहीं मिलता है इसमें।
तो कुछ इस तरीके का स्टीयरिंग आपको जो है ट्राइबर में देखने को मिल जाता है। आपको डी कट स्टीयरिंग यहाँ पर दिया गया है डुअल टोन में, और लेफ्ट में आपको जो है ये कुछ कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं, वॉल्यूम के कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं। और राइट में बात करें तो आपको कॉल के कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं, और यहाँ से आप जो है म्यूट भी कर सकते हैं। और बीच में आपको जो है रेनो का लोगो, और यहाँ से आप जो है हॉर्न भी बजा सकते हैं। लेफ्ट में आपको वाइपर के कंट्रोल्स और राइट में आपको हेडलाइट के कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं। कुछ इस तरीके का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको जो है देखने को मिलता है। और यहाँ नीचे से आप जो है इसकी हाइट को एडजस्ट कर सकते हैं। टिल्ट एडजस्टमेंट आपको दिया गया है, टेलीस्कोपिक इसमें जो है आपको प्रोवाइड नहीं किया गया है। अब इसको वापस से लॉक कर देते हैं। एसी वेंट्स आप देख सकते हैं, कुछ एसी के कंट्रोल्स आपको जो है इस तरीके के देखने को मिलते हैं। मैनुअल एसी आपको जो है इसमें प्रोवाइड किया गया है। और यहाँ पर कुछ स्टोरेज स्पेस आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर स्टार्ट स्टॉप का बटन, और नीचे आपको जो है एक यूएसबी पोर्ट और एक ऑक्स केबल का पोर्ट देखने को मिल जाता है। और ये आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है five speed manual gear box आपको देखने को मिल जाता है। रिवर्स डालने के लिए आपको यहाँ से रिवर्स डालना पड़ेगा, इसको उठा करके यहाँ से उठा करके आपको रिवर्स डालना पड़ेगा। और बाकी जो गियर है वो अपनी शिफ्टिंग जो नॉर्मल रहती है वैसी ही है। हैंड ब्रेक की बात करें तो इस, इस तरीके की हैंड ब्रेक आपको देखने को मिल जाती है। टिप जो है आपको सिल्वर फिनिश में देखने को मिलती है। दो कप होल्डर का स्पेस यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर भी आपको जो है कुछ थोड़ा बहुत काफ़ी स्पेस जो है आपको देखने को मिल जाता है। और इसमें जो है कूलिंग का ऑप्शन भी है, तो यहाँ आप अगर बोतल वगैरह अपनी रख देते हैं तो वो कूल जो है बनी रहेगी। यहाँ से आप इसकी जो एसी की स्पीड है वो आप जो है कंट्रोल कर सकते हैं। बीच में आपको हैजार्ड लैम्प के कंट्रोल्स, और यहाँ से आप जो है गाड़ी को लॉक कर सकते हैं। सनवाइजर की बात करें तो आपको इसमें रिसीट होल्डर देखने को नहीं मिलता, ना ही किसी तरीके का वैनिटी मिरर आपको जो है दिया गया है इसमें। यहाँ पर आप माइक की प्लेसिंग देख सकते हैं। और केबिन लैम्प की अगर हम बात करें तो आपको जो है हेलोजन में दी गई है। आईआरवीएम आपको ऑटो एडजस्ट नहीं दिया गया है, मैनुअल दिया गया है, लेकिन आपको जो है नाइट मोड के साथ प्रोवाइड किया गया है। यहाँ पर आपको को ड्राइवर साइड के सनवाइजर में आपको वैनिटी मिरर देखने को मिल जाता है और यहाँ पर एयर बैग की वार्निंग जो है आपको दी गई है। ग्लव बॉक्स की अगर हम बात करें तो ये जो है आपको डबल कंपार्टमेंट दिया गया है। यहाँ पर ऊपर भी स्पेस मिल जाता है और नीचे भी आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको स्टोरेज स्पेस काफ़ी इनफ स्पेस जो है यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एस आर एस की बैजिंग और कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड आपको जो है देखने को मिल जाता है। ग्रैब हैंडल आपको जो है फिक्स वाले ही दिए गए हैं। और यहीं पे छोटी छोटी जो कॉस्ट कटिंग है कंपनी ने की है, इसी की वजह से जो इस गाड़ी की प्राइसिंग है वो नौ लाख रुपए तक आ जाती है। एसी वेंट्स की बात करें तो कुछ इस तरीके के एसी वेंट्स आपको देखने को मिल जाते हैं। कुछ इस तरीके का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको दिखा देते हैं इसमें किस तरीके का मिलता है। यहाँ पर आपको वार्निंग साइंस मिल जाते हैं सीट बेल्ट की और हैंड ब्रेक की। यहाँ पर आपको सीट बेल्ट की वार्निंग मिल रही है, यहाँ पर आपको हैंड ब्रेक की, ये फ्यूल की वार्निंग। इसको ऑफ कर देते हैं।
और डिजिटल मीटर आपको जो है बीच में मिल जाता है और ये इंजन की वार्निंग यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। और ऊपर आप देख सकते हैं इंजन की कूल और हाई कूल यहाँ पर जो है आपको बता रहा है। अब रियर सीट पे चलते हैं और देखते हैं भाई रियर में स्पेस वगैरह जो है कितना आपको प्रोवाइड किया गया है। डोर पैनल की अगर हम बात करें तो आपको डुअल टोन में वही आपको जो है देखने को मिलता है। सिल्वर फिनिश में ग्रैब हैंड डोर हैंडल और नीचे आपको स्पीकर की प्लेसिंग और बॉटल होल्डर और कुछ स्पेस यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है डोर पॉकेट में। यहाँ पर आपको पावर विंडो के कंट्रोल्स और यहाँ पर जो है हैंडल आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पर भी हार्ड प्लास्टिक का यूज़ किया गया है। अब ड्राइवर सीट को मैंने जो है अपनी हाइट के हिसाब से एडजस्ट किया था सिक्स फीट के हिसाब से, तो आप देख सकते हैं नी रूम जो है फेयर इनफ यहाँ पे जो दिया गया है। स्पेस आपको जो है काफ़ी सही मिल जाता है। एसी वेंट्स आपको जो है यहाँ पर साइड में देखने को मिलते हैं, ये काफ़ी यूनिक चीज़ है Renault triber की। और नी स्पेस आप देख ही सकते हैं कि कितना दिया गया है। यहाँ पर आपको आर्म रेस्ट और एसी वेंट्स रियर में यहाँ पर नीचे की तरफ नहीं दिए गए हैं। यहाँ पर आपको ट्वेल्व वोल्ट चार्जिंग सॉकेट ज़रूर यहाँ पर जो है प्रोवाइड किया गया है, आप देख सकते हैं। तो कुछ इस तरीके का इंटीरियर मिलता है आपको। ग्रैब हैंडल आपको जो फिक्स मिलते हैं। यहाँ पर इस बीच में आपको जो है हेलोजन में लाइट्स प्रोवाइड की गई हैं, केबल लैम्प। रियर सीट में आपको जो है किसी भी तरीके का आर्म रेस्ट देखने को नहीं मिलता है। तो फाइनली अब जो है हम इसकी थर्ड रो पे जाने वाले हैं और देखते हैं किस तरीके का स्पेस वगैरह आपको मिल जाता है। तो इसको टम्बल करने के लिए हम इसको जो है यहाँ से नीचे से लीवर इसका खींच देंगे और ये टम्बल हो जाती है इस तरीके से। बहुत ईजी एक्सेस है। और यहाँ पर जो है अब हम पीछे की सीट पे जाके बैठने वाले हैं और देखते हैं भाई किस तरीके का स्पेस वगैरह जो यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है। तो आप देख सकते हैं कि यार बच्चों के हिसाब से अगर हम देखें तो तो ठीक ठाक स्पेस है, बट उसके अलावा अगर आप देखें तो एडल्ट के लिए, एडल्ट के हिसाब से जो है स्पेस यहाँ पर जो है काफ़ी कम है। लेकिन ग्रैब हैंडल यहाँ पर भी आप देख सकते हैं प्रोवाइड किए गए हैं और एसी वेंट्स यहाँ पर जो है आपको फेस की तरफ जो है दिए गए हैं। यहाँ पर आपको ट्वेल्व वोल्ट चार्जिंग सॉकेट देखने को मिल जाता है। तो पीछे की तरफ बच्चे जो है बैठ के अपना गेम वगैरह खेलते रहते हैं, खेल सकते हैं और जो है साथ ही साथ उनका मोबाइल भी जो है चार्ज होता रहेगा। तो अब इसका जो है बूट स्पेस आपको दिखाते थे कितना जो है स्पेस आपको मिल जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे जो है कैमरा की प्लेसिंग आपको देखने को मिल जाती है। अब बूट स्पेस की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको जो है 84 लीटर का जो है बूट स्पेस प्रोवाइड किया गया है। जब थर्ड रो भी ओपन होगी तो उसके बाद आपको जो है 84 लीटर का बूट स्पेस यहाँ पर जो है आपको टूल किट प्रोवाइड की गई है। और ये देखें तो यहाँ पर नीचे स्पेयर व्हील वगैरह जो है आपको नहीं दिया गया है, क्योंकि जो स्पेयर व्हील है वो जो है आपको अंडर बॉडी में मिलता है। मैं एक बार आपको जो है फिर से दिखा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर जो है अंडर बॉडी आपको जो है दिया गया है। ये भी जो है अगर ऊपर देने के लिए वैसे भी जगह नहीं थी तो जो बूट स्पेस था वो भी ख़त्म हो जाता अगर इसको जो स्पेयर व्हील को भी ऊपर दे दिया जाता तो।
तो भाई ये था हमारा Renault triber का रिव्यू। होपफुली आपको जो है Renault triber पसंद आई होगी। फोर स्टार रेटिंग के साथ ये गाड़ी जो है आती है, तो आप जो है इसको बिल्कुल कंसीडर कर सकते हैं। बाकी तो आप जो है शोरूम पे जाइए और गाड़ी की टेस्ट राइड लीजिए और उसके बाद ही जो है अपना डिसीजन बनाइए कि आपको जो है कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए कौन सी नहीं, क्योंकि पैसा आपका है तो डिसीजन भी आप ही का होना चाहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।